क्लास 11th में दस यूनिट आपके सिलेबस में पढ़ाना है चाहे वो CBSC बोर्ड के स्टूडिंट्स हो या फिर बिहार बोर्ड के स्टूडिंट्स सभी को दस यूनिट पढ़ने हैं पहला यूनिट काफी महत्तपुर्ण है जो मेजर्मेंट है यूनिट्स और मेजर्मेंट के रूप में जाना जाता है उसमें हम लोग जो लेक्चर देंगे उसमें बताएंगे यूनिट क्या है यानि सिलेबस का यूनिट वन इसमें हमारा जो टॉपिक रिलेटेड होगा वो जो टॉपिक यह पहला सिलेबस में आपका यूनिट वन है इस यूनिट वन में आपके जो टॉपिक पढ़ाय जाएंगे यूनिट एंड इट्स मेजर्मेंट दूसरा जो हमारे पास होगा पढ़ाई हो होंगे दाइमेंशन और तीसरे नंबर पर हम लोग एर्रस इन मेजर्मेंट होगा जिसको एक्सपरिमेंटल फिजिक्स के रुपे भी हम लोग जानते हैं इसमें मैं आपका टॉपिक स्टार्ट कर रहा है यूनिट पूरे 11-12 पूरे कोर्स का फंडमेंटल है फांडेशन स्टोन है क्योंकि इसको बिना जाने हुए आप कुछ भी नहीं कर सकते हैं अब ही मैं पढ़ाने जा रहा हूं यूनिट ये एक ऐसा टॉपिक है जिसमें आप देखेंगे कि कोई भी कि चीज का मेजरमेंट करना हो किसी भी क्वांटिटी का मेजरमेंट करना हो फिजिकल क्वांटिटी का और उस फिजिकल क्वांटिटी के मेजरमेंट के लिए हमको यूनिट के आवर्षक्ता होगी, जैसे आप मालो लड्डू खरिदने जाना है, तो लड्डू के लिए कौन सा फिजिकल क्वांटिटी होगा, तो लड्डू का फिजिकल क्वांटिटी होगा, मास, और मास का स्टैंडर मेजर्मेंट क्या होगा, तो होगा केज, उसी तरह से कपड़ा खरिदना है, तो उसका फिजिकल क्वांटिटी क्या होगा, लेंद, और उसका स्टैंडर यूनिट क्या होगा, मीटर, ठीक उसी तरह समय देखना है, तो समय टाइम के लिए टाइम फिजिक वेजीकल क्वांटिटी है और उस फिजिकल क्वांटिटी का युनिट क्या होगा सेकेंड होगा कहने का मतलब कि हमारे पास जो फिजिकल क्वांटिटी होंगे यह physical quantity, इस physical quantity का requirements है, measurement के लिए, physical quantity के measurements के लिए required क्या हो गए? यूनिट, इस the requirements, अब यह physical quantity हमारे दोनों हो सकते हैं, यह directional भी हो सकते हैं, और non-directional भी हो सकते हैं, सभी के लिए हमको unit के आविशक्ता पड़ेगे, अब हम देखें, कि unit का definition क्या है? यूनिट किसको कहते हैं, what is unit? एक्चुली हम जानना चाहते हैं, unit है क्या? तो किसी भी physical quantity का, जो standard measurement होगा, उसको हम लोग unit कहते हैं. The standard measurement of a physical quantity that is, that is quantity and that is called that is called unit, meaning the standard measurement, two important words are you? One is standard measurement and the other is physical quantity. If any physical quantity has a standard measurement, that is called unit, clear? It is your second. Now let's go. Unit, cable, not as much as we have said. We have said that mass, mass is a physical quantity. What is the standard? What is the length? The length. We have said that the length is a meter. Time is a physical quantity. It is your second. Current. Current. What is the length? Ampere. 음-m model statement of the technique pillar information. While the length is 1,6 follower, which is the length of the length. By the length of the length, take this weight to be measured and regardless of the length of the length, we just need to be applied to the length at the width. So we'll decide, earlier, in terms of torque, look at something and the north as long as its torque is Per actual peso. That means to be your mass, and sequence as your sauc-d Sei %這個 strength, which does level the length of the length of the diameter of the width. से नहीं पता चला, आपको कहना होगा, एक केजी, दो केजी, तीन केजी, कपड़ा खरिजना है केबल मीटर कहने से काम नहीं चलेगा, बलके आपको कहना होगा, एक मीटर, दो मीटर, तीन मीटर, यानि नमबर इस रिक्वाइट, बस इसी बात को बताने के लिए, इसी बात के लिए, इसी बात को बताने के लिए हम लोगों ने फिर ले लिया कि भाई हमारा mathematical definition क्या होगा, complete definition क्या होगा तो mathematically, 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 mathematically expressed as n inversely proportional to u, या इसको कह सकते हैं, nu is equal to constant rate, where n is equal to numerical value, numerical value, and u is equal to magnitude of the quantity, माली जिसका example आप ले लें, example, कहीं लिखा हो 20 kg, तो n हो गया 20, u हो गया kg, कहीं लिखा हो 40 meter, n 40, u meter, कहीं लिखा हो 60 second, n 60, u second, यह सब expressions हो गया, मतलब, यह हम kg केबल देते, उससे unit का definition clear नहीं होता, हमको 20 number देना पड़ा, तब complete definition, हमारे पास mass unit का आगया, और mass को हम express कर दिए, उसी तरह से length को express कर दिए, 40 meter दे करके, इसको पूरे को देने वाले कौन थे, इस पर जड़ा नज़ा रखे, तो इसके देने वाले थे, आपके Lord Kelvin, हम लोग इसको कहते हैं, हम लोग ऐसे भी बोलते हैं कि भाई, एक चोटा सा question बन जाता है, कि discoverer of unit कौन थे, तो इस unit के discoverer हो गया, Lord Kelvin, Lord Kelvin, इन्होंने ही पहले इस unit को बताया, इस mathematical expression को develop करके दिखाया, मैं समस्ता हम clear हो गया है, कि इसके भी physical quantity का, जो standard measurement होता है, उसको हम लोग unit बोलते हैं, दूसरा point, हमने देखा कि mathematical unit को कैसे express की है, तो n inversely proportional to u, और n u is equal to constant हो गया, यह मैंने दिखाया, जहाँ n numerical value है, यू is the magnitude of the quantity हो गया, अब हम थोड़ा आगे बढ़े हैं, यूनिट के types कितना होता है, तो types of unit, यूनिट के type, तो unit के type हम लोग एक लेते हैं, fundamental unit, fundamental unit, यू IC को हम लोग दूसरा नाम भी बोलते हैं, that is called basic unit, दूसरा हो गया, आपका derived unit, derived unit, और तीसरा हम लोग लेते हैं, जिसको हम लोग system है, लेकिन इसको हम लोग आजकल unit में ही रख दिये हैं, supplementary unit, ये तीन तरह क्या हो गया, ये unit के types 3 हो गया, एक fundamental हो गया या इसको basic unit कहते हैं, दूसरा derived unit हो गया, और थर्ड इस और supplementary unit, फिर हम लोग देखें, अब ये देखें कि भई, ये फंडामेंटल unit किसको कहते हैं, यानि what is fundamental और basic unit, फंडामेंटल या basic unit किसको कहते हैं, तो ये fundamental या basic unit, ये independent unit है, these are an independent unit, ये independent unit है, जो दूसरे पर depend नहीं करता है, which does not depend on, does not depend on other units, दूसरे unit पर वो depend नहीं करता है, दूसरा point है, किसके example क्या होंगे, so what are the examples, तो example, इसके example हो गया, और ये होते कितने तरह के है, तो ये साथ तरह के होते हैं, and these are limited units, these are your, there are seven types of unit, and example, there are seven types of unit, and the examples are, mass, second, length, third, time, thermodynamic, temperature, fifth, luminous intensity, sixth, current, and seventh is, amount of substance, mass के लिए हम लोग, kg दे, length लिए meter, second, Kelvin, have been, candela, ampere, amount of substance का मोई, तो ये साथ तरह के, fundamental या basic units हो गया, हैं, अब आपने देखा के, units कितने तरह के हो गया, normally, दो ही लिया जाता है, fundamental या basic unit, second जो derived unit, third हमने, supplementary भी ले लिया है, supplementary unit, यह मैंने consider किया है, basic या fundamental unit, किसको कहते हैं, तो ये desire your, desire and independent units, ये दूसरे पर निर्भर नहीं करता है, शोतंत्र होता है, और ये साथ तरह के होते हैं, there are seven types of, fundamental units, there are seven types of units, that is your, seven types of, आप कह सकते इसको, fundamental unit, ऐसे लिग दे तो ज्यादा सही होगा, there are seven types of, fundamental or, basic unit, seven types of, fundamental unit, there are seven types of fundamental unit, the examples are, mass, length, time, thermodynamic temperature, luminous intensity, current, and amount of substance, mass के लिए kg होता है, length के लिए meter, time के लिए second, temperature के लिए Kelvin, luminous intensity, candela, current ampere, and amount of substance का, mole, अब हम लोग चलें, देखें, के derived unit के उसको कहते हैं, अब देखेंट पर हावें, derived unit, dependent unit, a dependent unit है, these are, these are dependent, dependent unit which depend on, fundamental or basic unit, it depends on fundamental or basic unit. इसके नमबर unlimited होते हैं, इसके नमबर unlimited होते हैं, क्योंकि वो fundamental पर depend कर रहा है, अब हम देखें, कि यह होते कितने हैं, इसके examples, अब देखें इसका, example लेकिए, इसे area, area is called to होता है, length into breadth, meter into meter, meter square, देखें, यह दोनों ही क्या है, यह meter, meter, length, breadth, दोनों basic unit पर depend कर रहा है, derivative area होते हैं, ठीक उसी तरह से आप लें, आगे बढ़ें, हम सोचे volume को ले लेते हैं, तो volume is called to length, breadth and depth, यह आप देखें, यह देखें, फिर हम लोग लेते हैं, depth, फिर अगर आप ध्यान से देखें, तो length का meter, breadth का भी meter, और depth का भी meter, it is your what, meter cube, यह सब derived unit होगे, फिर अगर आप देखें, दूसरे terminology को देखें, तो फिर आप देखें, density, अगर आप density इस कर्टू होता है, mass by volume, kg by meter cube, kg per meter cube, यह density हो गया, यहाँ आप देख रहे है, kg, it is your fundamental, meter, it is your fundamental, and it is what, it is your kg per meter cube, आप ऐसे लिख सकते है, kg per meter cube, यह सकते है, ठीक, इसी तरह से अगर कोई student लिखे, velocity, यह भी derived unit है, this is your, पल इसको जानना होगा, displacement by time, यानि meter by second, so it is your meter per second, इसी तरह से हम लोग बहुत सारे derived units को चेक करेंगे, देख सकते हैं, मैं समझत हूँ, आपका clear हो गया concept, हमने आज start किया 11th class की पढ़ाईया आपका शुरू हुआ, इसमें 10 unit आपके syllabus में पढ़ाने हैं, उसमें जो पहला unit है, वो first unit आपने पढ़ा, unit and measurement है, उसमें मैंने unit start किया, unit के definition को बताया, कि किसी भी physical quantity का जो standard measurement होता है, उसको unit कहते हैं, physical quantity जिसका existence हो, जिसका measurement किया जा सके, वो physical quantity है, फिर हम लोग देखें, कि आप मालो physical quantity mass है, तो mass का kg है, length का meter है, time का second है, लेकिन cable kg कहने से काम नहीं चल रहा है, 2 kg, 4 kg, 5 kg, length में कितना meter, 3 meter, 4 meter, 5 meter, time में कितना second, 30 second, 20 second, 60 second, यह सारा term को जड़ोत पढ़ा, अब हम लोगों ने ले लिया, इसके बाद हम आगे, फिर आगे बढ़े, तो हमने देखा, कि इसके units कैसे लेंगे, फिर हम आए, types of unit पर, साथ में mathematical expression लिये, unit को mathematically कैसे दिखाए, तो n inversely proportional to u, n u is equal to constant, n numerical value, u magnitude of the quantity हो लिया, इसके example लिये 20 kg, 30 second पर दिखाए, फिर हम लोग आए, types of unit, types of unit में हमने लिया, basic unit या fundamental unit, derived unit, supplement unit, जो fundamental unit हुआ, या basic unit, these are independent units, और उसके example हमने साथ दिखाया, mass, length, time, temperature, luminous intensity, current, derived unit जो dependent है, area, velocity, volume, density, यह सब दिखाए, और फिर हमने दिखाया कि cases में work करता है हमारा, फिर हम लोग आए, जर आज supplementary unit पर आए, कि supplementary unit क्या है, यह supplementary unit ratio होता है, दो physical quantity के बीच का, रचे का, जर नर आए, जर तो, तू रचे का, डिरुए, जर तो यह होते कितने तरह के हैं तो यह फिर आप दो तरह के होते हैं एक हो गया प्लेन एंगिल और दूसरा हो गया सॉलिड एंगिल प्लेन एंगिल को हम लोग लेते हैं प्लेन एंगिल को थीटा से रिप्रेजेंट कर दिया सॉलिड एंगिल को हमने डी ओमेगा से रिप्रेजेंट कर दिया प्लेन एंगिल के भी फर्मूला को हमने लिया तो प्लेन एंगिल थीटा एंगिल टू आर्क बाई रेडियस इसको दिखाने के लिए आप थीटा लें यह आपके पास आर्क रेडियस हो गया है यह आर्क हो गया है ल तो आप बड़ा सिंपल सा डिफ्लिशन पहले लिये थे थीटा एंगिल टू ल वाई आर्क जो आप देख रहे हैं ठीक इसी तरह से आप देख रहे हैं सॉलिड एंगिल डी ओमेगा भी यह पोर्शन आपके पास हो गया है यह हमारे पास एरिया हो गया इलिमेंटरी एरिया डी एस इस सॉलिड एंगिल को हम लोग इंगिल एंगिल एंगिल रहे है कि अगः आउफ एंगिल और इसको लिखाने के लिए रिफ़ा conclude d omega is equal to लिखते हैं, ds cos theta by r square, where ds elementary surface area, r equal to radius of angle of cone का, यह radius है, तो यह हम लोग यहां तक पहुन गया है, स्टार्टिंग से हमने यह discussion किया, तो अब जो हमने पढ़ाया, इसको आप फिर से देख लें, क्या-क्या पढ़ाएं, तो हमने पढ़ाया कि unit क्या है, what is unit, what is unit, दूसरा मैंने दिया कि discoverer of unit, who was the, discoverer of unit, फिर मैंने दिया, how many types of unit, फिर मैंने बताया, types of unit, मैंने दिफरेंस, मैंने बताया, what is the difference between fundamental unit and derived unit, यह मैंने दिया, फिर हम लोग आगे बढ़े, तो बताएं, कि supplementary unit किसको कहते है, what is supplementary, supplementary, what is supplementary, supplementary unit, तो यह सारा हमने डिस्केशन आज किया है, फिर हम लोग आएंगे system पर, types of system, फिर इसके बाद हम लोग आगे बढ़ेंगे, that we will do it, तो इतना ही, आज के class को हम लोग करते हैं, so this is all about, thank you for this today.